हई हालो एंड वेलकम वेलकम टो इंफरेग अप चैनल में आपका सौख़त है आज हम सिखेंगे इंफ़ यह इन्स्टंट फंट ट्रांसबर आएंने इंस्टंट फॉंट ट्रांसफर किस तरह किसे करना है हैं प्यस किस तरह किसे करना है किसी को करना है तो वो कैसे करना है यह चीज़े हम सीखेंगे इन्फटेगब चैनल पे जो आप अपने नेट मैंकिंग के तुरू किसी को पैसा करना चाहतेख एक एक दिन में एक वक्त में इंस्टंटली तो उसके लिए क्या करना है तो सबसे पहले आपको करना यह है कि आपका जो Google Chrome में उसके अंदर में हमें जो है राइट क्लिक करके इन कॉगनिटो मोड स्टार्ट करना है यह इन कॉगनिटो मोड पे इस तरीके से जड़नाइड लोग इन करते हैं लोग अप्शेन पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद प्यवाद यूजर आईडी पासवड है वो दालना कर देंगे, जो हमने लोगइन किया, था हमें जाना है, जब हम प्राउट पर जाएंगे, तो यहां पे बहुत सारे औप्शन से एकांट है, उसके बाद में नेक्स्ट है, थार्ड पर्टी ट्रांसफर, अगर हमको सेम टु सेम बेंक्ट में पैसा ट्रांसफर करना है, थार्ड प्रिक्रश को एनिंतल इसकोसित बोलते एनें एफ्टी नेशनल फॉर्ण स Spicy हमें सीखना है वह है सब्सक्राइब गर्रिक करने के बाद में करें हमें बैने पिए करना है है यहां हमने अधी बैने में किया यहां पर आपको दो ऑक्ष्ण उसका पूरा डिटेल लिगे तब से पहले वहां पे उसका नाम लिखेंगे जो भी अकॉट होड़र का नाम है कि उसके बाद में अकाउंट नंबर जो उसका अकाउंट नंबर वो लिखना है प्रॉपरली फिर से हमें इसको वेरिफाय करना है कि अकाउंट नंबर हमने दाला है तो वो प्रॉपर है यह नहीं कि उसके बाद में आपको जो है वोई अकाउंट नंबर फिर से डालना है कन्फरमेशन अकाउंट में कि उसके बाद में आपके जो है बैंक का आएफसी कोड डालना है और आए उसके बाद में आएफसी कोड जो है आपका और उसको एड़ कर देना है कि यहां पे करें कि निचे एक आप्शन आपको दिखर है कॉपई एफसी बैने फैस्री ये सेम टोसे मापको बेने फिस बढ़ाना है तो कॉपई पिंध करेंगे ने यहां पर option चल रहा है यह यहने वह एक account बना रहा है जो इंस्टंट फंड ट्रांसपर का है कि यहने बेनेफेश्री जो है आपका create हो रहा है कि आपके आपके जो है वह इमीडियेट पेमेंट सर्विस इसे कहा जाता है इन्हें फास पेमेंट सर्विस का नाम है आपके इस तरह किसे हमें कुछ देर रुखना है अकॉंड नंबर के लिए इमीडियेट पेमेंट सर्विस यहां पे जो लिखा हुआ है गवर्मेंट आप इंडिया की सिक्रीडिक सर्विस है जो फॉंड याने मनी ट्रांसफर के काम में आती है इसके अंदर में यहां पे आप्शन दिये वे ऐस पर एन एन पी सी आई सर्कूलर मैक्सिमम अमॉंट आफ पर पर इसक्षान यहां हम herbs को लैख्यों कर सकते मैं मैक्सिम्म ट्रांजिक्षीं लिमिट अगर आपकी बैंग बैंकींग मेंकी की थफर्पाटी की यहने पिसी टू पिसी टू अकाउंट जगर करना है आपको तो कि तस लाग रुपे भी हम कर सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको अपने बैंक की जो है या लिमिट बढ़ानी पड़ेंगी और नीचे एक आप्शन और है कि आप जब भी भी बैंक अकाउंट का डिटेल दा ले तो उसमें आपको अपने इसका मतलब कुछ ना कुछ यहां पर गड़वड हुई है इसे एड़ अकाउंट पर हमने क्लिक करने पर इस तरीकी से अगर इंविलेट दिखाता है तो हमें जह है यहां पर चिएक करना है कि क्या आपका अकाउंट यहां पर फिससे अवयलेबल है आउन पेछ पे अपे देखते हम वहीं अकाउंट नहीं है थी तो हम कॉपी पर क्लिक करते है क्लिक करने वसके से हमें अपना कोड़ डालना है झाल झाल इस तरीके से आपका जो है बेनिंफेशरी एड हुआ इड होने के बाद जब हमें प्यमिंट करना है तो यहां पर जाना है उसकर वहाँ से अपना पहुंट ट्रांस्ट कर सकते हैं अब थार्ड पार्टी अकाउंट कैसे बनाना है यहां पर हम देखेंगे थर्ड पर्टे अकाउंट के लिए फिर से हमें वही बैंक अकाउंट नंबर दाना है जो भी आपके बैंक अकाउंटर हुडलर का नंबर है पर आपको जो है उसका अकाउंट बैनिफेशरी जो नाम हो दालना है और इसको एड्ड कर देना है जब हमने एड्ड किया तो यहां पर आपको आपका लॉग इन पूछेंगा फिर आपका जो पासपर्ट जो भी होंगा पर आपको आपको एक कोड आएगा या फिर आपका डेली का ट्रांसेक्शन है तो कोड नहीं भी आ सकता है कि अब तो कि जो कि अंगा को अगता है इसके बाद हमें कंपर पेपे क्लिक करना है और एप्रूव करना है जो हमने एप्रूव किया तो यहां पे एक आपका यूनिक कोड आएंगा वह हमको दलना है HDFC से आपका जो अकाउंड है आड़ी भी है तो आड़ी भी ऐसे आएंगा वो कोड आपको यहां पे दलना है और वेरिफाय करना है जबने वेरिफाय किया फिर से हमें ट्रांजेक्शन नंबर दालना है वहाँ पर फिर आपका जो है जो आपका ट्रांजेक्शन आड़ी यह पासवर्ड हो दालेंगे और ओके कर देंगे जो हमने ओके कर दिया तो इस तरीके से जो है आपका बेनेफिशरी जो है यह एड हो गया अब इस बेनेफिशरी को आपको पेमेंट करना है फिर से हम थर्ड पाड़े पर क्लिक करके कंफर्म बेनेफिशरी पर जाएंगे थर्ड पर क्लिक करने के बाद में जाएंगे और हुआ से हम जो है जो बंदे को हमें पेमेंट करना है उसके लिए हमें कुछ दियर रुखना पड़ेंगा यहां पर बता रहा है कुछ आवर्स कि 16 और एक्टिवेशन के लिए लगेंगे उसके बाद में हम से क्लिक करके में पेमिंट करेंगे तो आपका जो बेनेफिचरी वह आटमेटिकली बेनेफिचरी कुछ आटमेटिकली आपका पेमिंट चला जाएंगा इस तरीके से जो है आप अपना आएम पीएस और अफ्ट तर्ड पार्टी ट्रांसपर एंफ्ट जो है अपना एंफ्टी बैंक से पेमेंट ट्रांसफर कर सकते हैं थैंक यू पर वाचिंग इन्फोटेक अप इसे सब्स्राइब कीजिए और लाइक कीजिए थैंक यू वेर